हेलो, नमस्कार, जय हिंद। संसद के द्वारा paper leak करने वालों पर प्रहार करने के लिए एक paper leak अधिनियम आ गया है जो संसद से पास हो चुका है। paper leak करने वालों के खिलाफ ये कड़ा एक्शन होगा और paper leak करने वाले अब paper leak करने में कितना हद तक असफल होते हैं और ये कानून कितना हद तक सफल होता है ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन इस कानून में क्या क्या है, क्या क्या किस प्रकार से ये संसद में पास हुआ है, ये कानून किस प्रकार का होगा, क्या ढांचा होगा, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी इस विडियो में देंगे। तो विडियो में बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें तथा <clears throat> जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। देखते हैं इसके बारे में क्या क्या है, paper leak के बारे में, कानून के बारे में। इस प्रकार की वीडियो, इस प्रकार की फोटो जो है कि पेपरों में, अखबारों में खूब आप देखते होंगे कि ये paper leak करने वाले इतना यहाँ से इतना धरे गए, वहाँ से इतना धरे गए, इस प्रकार का खूब देखते होंगे। ये ये आप देख सकते हैं बोड़ा ओढ़कर जो है कि paper leak कराते हैं। paper leak कराने के बाद ये बोड़ा ओढ़ लेते हैं, तो बोड़ा ओढ़ने वाले भी खूब आप, आपने देखा होगा। इन्हीं लोगों पर कार्रवाई करने के लिए ये बोड़ा वालों पर ये बोड़ा मुंह पर लगा लिए हैं। तो ये बोड़ा मुंह पर लगाने वालों पर कार्रवाई करने के लिए संसद के द्वारा एक कानून लेकर आया गया है, जो कानून लोकसभा और राज्यसभा दोनों से पास हो गया है। देखें, इस पर तौला जाएगा। अब इस पर ये paper leak कर लीक करने वाले एक पर बैठेंगे और एक पर ये कानून बैठेगा। अब देखना ये है कि भारी कौन पड़ता है, इस पर paper leak वाले होते हैं कि इस पर होते हैं, यानी कि भारी कानून पड़ता है कि भारी paper leak करने वाले ही पड़ते हैं। आगे की बात अब देखना है, समय भविष्य क्या बताता है। फिलहाल के लिए इस कानून को हम लोग देखते हैं। इसका नाम क्या है, देखिए इस अधिनियम का, इस एक्ट का नाम क्या होगा, लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारक विधेयक 2024। फिलहाल ये विधेयक है। जब ये विधेयक दरअसल लोकसभा से पास हो चुका है, लोकसभा से भी 6 फरवरी को ही लोकसभा से पास हो गया और पहले लोकसभा में ही पारित हो गया, उसके बाद राज्यसभा में 10 फरवरी को पेश किया गया और 10 फरवरी को राज्यसभा से पास हो गया। उसके बाद राष्ट्रपति के पास जाएगा और राष्ट्रपति सिग्नेचर अपना कर देंगे, राष्ट्रपति अप्रूव कर देंगे, तो वो विधेयक, तो ये विधेयक जो है कि अधिनियम बन, बन जाएगा, एक्ट बन जाएगा। और जब तक राष्ट्रपति का सिग्नेचर नहीं हुआ होता है तब तक किसी भी बिल को जो है कि विधेयक ही बोलते हैं, उसे बिल ही बोलते हैं। और जब राष्ट्रपति का सिग्नेचर हो जाता है तो अप्रूव माना जाता है, तो वो अधिनियम बन जाता है, वो एक्ट बन जाता है। तो हालांकि लोकसभा और राज्यसभा दोनों से पास हो चुका है, लेकिन राष्ट्रपति का सिग्नेचर अभी तक नहीं हुआ है, तो ये अभी विधेयक है। लेकिन जब लोकसभा और राज्यसभा दोनों से पास हो ही गया तो राष्ट्रपति का सिग्नेचर तो मान कर ही चलिए, तो मान के चलिए कि ये विधेयक नहीं अधिनियम है, फिलहाल विधेयक है। तो लोक परीक्षा अनुचित निवारक विधेयक, लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारक विधेयक 2024 है, जो बाद में आ, इसका नाम चेंज हो जाएगा, अपने ऑटोमेटिक वो चेंज हो जाएगा। मैंने बताया कि लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारक अधिनियम हो जाएगा 2024। ये राज्यों का एक मॉडल होगा, ये राज्यों के लिए एक मॉडल होगा। किस प्रकार का मॉडल होगा, क्योंकि राज्य केंद्र का कानून का उल्लंघन तो नहीं कर सकते ना, केंद्र की कानून को क्रॉस नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए ये राज्यों के लिए एक मॉडल बनेगा हर राज्य के लिए, तथा राज्य भी इसी दिशा में आगे बढ़ते हुए अपने अपने लिए अपने अपने पर्यावरण के अनुकूल एक नया इस प्रकार का कानून ला सकेंगे। तो इसलिए ये राज्यों के लिए मॉडल होगा। इसका उद्देश्य क्या होगा? परीक्षा के प्रति पारदर्शिता लाना, निष्पक्षता लाना तथा विश्वसनीयता बढ़ाना। पता चलता है कि बच्चे रूम एक रूम में बंद करके महीनों महीनों सालों सालों तक तैयारी करते हैं और पेपर देने जाते हैं तैयारी करने के बाद, और तैयारी करने के पेपर देने जाते हैं, वहाँ सेंटर पता चलता है कि paper leak हो गया। इस प्रकार की समस्याओं से बचने के लिए, यानी कि निष्पक्षता लाने के लिए, पारदर्शिता लाने के लिए, पता चलता है कि जिन पर भरोसा किए उन्हीं लोगों ने ही paper leak करा दिया। तो इस प्रकार का भी समस्याओं से बचने के लिए, यानी कुल मिला जुला के कहें कि paper leak किस किसी भी प्रकार की समस्याओं से बचने के लिए ये कानून लाया गया है, जिससे बच्चों के प्रति एग्जाम, बच्चों में एग्जाम के प्रति विश्वसनीयता को बढ़ाया जा सके। कवर ये किसको करेगा? paper leak को बार करेगा, किसी भी प्रकार के, चाहे कंपटीशन एग्जाम हो, चाहे एकेडमिक एग्जाम हो, किसी भी प्रकार के एग्जाम हो, उसके paper leak इत्यादि को ये कवर करेगा। आंसर लीक को कवर करेगा, आंसर भी न लीक होने पाए। आंसर शीट से छेड़छाड़ का कवर करेगा। आपने देखा होगा कि बोलते हैं कि चलो हम तुम्हारा करा देंगे, कैसे कराएंगे? चलो आंसर शीट तुम्हारा आंसर शीट ही चेंज करा देंगे, तुम अपना कुछ भी भरना, तुम अपना कुछ भी भरना, तुमको फर्जी आंसर शीट प्रोवाइड करा दिया जाएगा और तुम्हारा जो ओरिजिनल आंसर शीट होगा कहीं और भरा जाएगा और एग्जाम खत्म होने के बाद तुम्हारा ओरिजिनल शीट रख दिया जाएगा। तो इसलिए ये हो गया क्या आंसर की से छेड़छाड़। तो इस प्रकार की छेड़छाड़ करना या सीटिंग अरेंजमेंट में छेड़छाड़ करना। सीटिंग अरेंजमेंट के का मतलब कि चलो तुम्हारी सीटिंग जो है कि class number, classroom number six में है, तुम्हारी sitting arrange classroom number six है, लेकिन हम कॉलेज से बात करेंगे, स्कूल से बात करेंगे और तुम्हारी सीटिंग क्लासरूम नंबर वन में होगी और वन में ऐसे और भी लड़के होंगे, वो ये वन में ऐसे ही सिर्फ लड़के होंगे जो हम लोगों से कंटेक्ट वाले होंगे, तो इसलिए जो जुगाड़ वाले होंगे, हमारे बाल चाल बोलचाल की भाषा में बोले तो जो जुगाड़ वाले होंगे, तो रूम नंबर वन में सिर्फ जुगाड़ वाले ही बैठेंगे, तो तुम्हारा सीटिंग अरेंजमेंट रूम नंबर वन में करा देंगे। तो इस प्रकार के सीटिंग अरेंजमेंट जो है ये छेड़छाड़ कहलाती है। तो सीटिंग अरेंजमेंट से छेड़छाड़ करने वाले भी इस अपराध की श्रेणी में आएंगे। किसी भी माध्यम से इस उद्देश्य हेतु पैसा वसूलना, बोलते हैं ना कि चलो ऐसा करो, इस, इस एग्जाम को क्रैक करना है ना, हाँ चलो हम कराएंगे, तुम्हें आठ लाख रुपया देना होगा, तुम दो लाख पहले दे दो, छः लाख बाद में देंगे। इस प्रकार की सुनने में आता है, हम इस किसी भी बात की वेरीफाई नहीं करते अपनी तरफ से। ऐसे सुनने में आता है कि इतना दे दो, इतना बाद में दे, ये क्या हुआ, पैसा वसूलना हुआ या कुछ ऐसा कुछ नहीं है। अपना डॉक्यूमेंट्स ही रख दो, डॉक्यूमेंट्स रख दो, पैसे नहीं दोगे डॉक्यूमेंट्स रख रख दो। तो पैसे के अवेज में डॉक्यूमेंट्स को रख देना, पैसे के बदले बदले में डॉक्यूमेंट्स को रख देना, इस ये भी एक प्रकार का पैसा वसूलना ही हुआ, क्योंकि पैसे के एवरेज बदल में ही रखा गया डॉक्यूमेंट्स को। अगर पैसा दिया गया होता तो डॉक्यूमेंट्स नहीं रखा गया होता, इसलिए भी पैसा वसूलना ही हुआ। तो इस प्रकार से पैसा वसूलना, फेक परीक्षा कराना, फेक परीक्षा कराना, इसके इसमें का मतलब यह है कि चलो तुम तुम्हारा परीक्षा फेक करा देंगे, यानी कि तुम परीक्षा में नहीं बैठोगे। कोई और लड़का है जो यूपीएससी का यूपीएससी कई बार क्लियर चुका है, प्री कई बार क्लियर कर चुका है, मेंस भी कई बार क्लियर चुका है, बस <laughs> बस वो इंटरव्यू में छंट जाता है, दो बार छंट गया इंटरव्यू में। और ऐसा बच्चा है जो इन सब एग्जाम को तुम्हारे जैसे छोटे मोटे एग्जाम तो क्रैक कर देगा एक मिनट में, उसी को हम बैठा देंगे तुम्हारी जगह पर, वो क्रैक कर देगा, तुम एग्जाम में सफल हो जाओगे और तुम्हें नौकरी मिल जाएगी। तो इस प्रकार की समस्याएं जो कुछ भी होगी सब इसके अंतर्गत आएगी, यानी कि ये फेक परीक्षा कराने के अंतर्गत आएगा ये चीज चीजें। इस प्रकार की इत्यादि एवं अन्य प्रकार की, यानी कि इस प्रकार इन प्रकार के में धोखाधड़ी के मामलों में जो कुछ भी अन्य हो जो यहाँ पर वर्णित न हो पाया हो वो भी इसमें आएंगे। लागू कानून भारतीय न्याय संहिता 2023 जो भारतीय दंड संहिता अठारह के स्थान पर आएगी, भारतीय भारतीय दंड संहिता आईपीसी अठारह इसके स्थान पर जो भारतीय न्याय संहिता आएगी वो वो भी इस पर कवर करती थी। तो इसके अंतर्गत ही इस कानून को रखा जाएगा, इसके अंतर्गत ही इस कानून का प्रावधान किया जाएगा और इस कानून के तहत कार्रवाई की जाएगी। आगे इस कानून में क्या है, हमने बताया ये पारित हुआ सोलह छह फरवरी को, छह फरवरी को लोकसभा से पास हुआ। दरअसल सरकार की सरकार का बहुमत लोकसभा में है और इसलिए सबसे पहले इसको लोकसभा में ही पेश किया गया और सबसे पहले लोकसभा में पेश करके लोकसभा से पास करा लिया गया। उसके बाद ये आया दस फरवरी को राज्यसभा में। थोड़ी सी सस्पेंस ये थी कि राज्यसभा में पास हो या ना हो, तो राज्यसभा में आया और राज्यसभा में वहां में ध्वनि मत से पास हो, पास हो गया। ध्वनि मत, ध्वनि मत का मतलब होता है हाँ में हाँ मिलाकर और बोल देंगे कि हाँ ये पास होना चाहिए, हाँ होना चाहिए। अधिकांश लोग वो हाँ बोल दिए, बस ध्वनि मत हो गया, पास हो गया। और अधिकांश लोग नहीं बोले तो इसमें ध्वनि मत में ये भी होती है कि अध्यक्ष के ऊपर अथवा सभापति जो भी है, लोकसभा में अध्यक्ष होता है, राज्यसभा में सभापति होता है, तो सभापति अथवा अध्यक्ष के ऊपर भी डिपेंड करता है कि वो क्या सुन पा रहा है। पता चला कि वो कोई बोल रहा है कि नहीं नहीं पास नहीं होना चाहिए, उसे दोनों सुनाई दे रहा है हाँ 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 पास होना चाहिए। <laughs> तो इस प्रकार से ध्वनि मत इस ध्वनि ध्वनि मत वाले में थोड़ी सी ये भी समस्या होती है कि अध्यक्ष अथवा सभापति को क्या सुनाई दे रहा है, तो ये भी समस्या होती है। खैर उस वो बातें छोड़ते हैं। तो छः फरवरी को लोकसभा में और 10 फरवरी को राज्यसभा से ध्वनिमत से पास हो गया। उसके बाद अब ये जाएगा। हालाँकि इसमें सस्पेंस इसलिए था कि विपक्ष हो सकता है इसका विरोध करे, लेकिन विपक्ष ने विरोध नहीं किया। सत्ता पक्ष को छोड़कर बाकी सबसे बड़ा विपक्ष कांग्रेस ही है, तो कांग्रेस ने समर्थन किया इसमें, इस बिल का कांग्रेस ने समर्थन किया है। और तृणमूल कांग्रेस यानी कि बंगाल में, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी जिस पार्टी से हैं, तो वो तृणमूल कांग्रेस पार्टी ने भी समर्थन किया है, तो विपक्षी दलों ने भी समर्थन किया इस बिल का। इसमें सजा का क्या प्रावधान है? तो सामान्य परिस्थितियों में तीन से पाँच वर्ष सजा कारावास का प्रावधान है और या और या दस लाख रुपए जुर्माना, यानी कि इसके साथ में दस और या का मतलब कि इसके तीन वर्ष या पाँच वर्ष के साथ जुर्माना भी हो सकता है अथवा इसके स्थान पर यह भी हो सकता है, वो दोनों हो सकता है, वो न्यायालय की वो न्यायालय पर डिपेंड करता है कि न्यायालय किस प्रकार देता है। और <clears throat> तो सामान्य परिस्थितियों में इसमें लिप्त पाए गए व्यक्ति को, सामान्य लिप्त पाए, सामान्य रूप से लिप्त पाए गए व्यक्ति को तीन वर्ष अथवा पाँच वर्ष का कारावास होगा और या अथवा दस लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। तथा अगर कोई व्यक्ति सर्विस सर्विस प्रोवाइडर फर्म है, सर्विस प्रोवाइडर फर्म है, अगर कोई व्यक्ति सर्विस प्रोवाइडर फर्म है या डायरेक्टर है या सीनियर मैनेजमेंट है, इस उस गैंग का, गैंग गैंग होते हैं ना, किस गैंग ने इतने भर्ती करा दिए, इतने डॉक्यूमेंट्स इस गैंग से पकड़े गए, तो गैंग होते हैं, इसके खिलाफ जो है कि गैंग बनाकर रखते हैं, जो कंट्रोल करते हैं एक जगह से, मैनेजर होने जो उसके जो होते हैं, डायरेक्टर सेक्रेटरी जो भी होते हैं, एक जगह से कंट्रोल करते हैं और सारा जगह सारा गैंग उनका काम करता रहता है, तो उनके गैंग भी होते हैं। तो इस प्रकार से गैंग चलाने वाले जो होते हैं, सीनियर मैनेजर जो होंगे, जो डायरेक्टर होंगे, जो सर्विस प्रोवाइडर फर्म होंगे इत्यादि जो भी बड़े बड़े स्तर के होंगे, उन्हें दस वर्ष का कारावास और या अथवा एक करोड़ रुपए का जुर्माना। तो दो प्राविधान है, सामान्य रूप से लिप्त पाए गए व्यक्ति को तीन से पाँच वर्ष कारावास और अथवा दस लाख रुपए जुर्माना, तथा बढ़िया से <laughs> जकड़े हुए व्यक्ति यानी कि बड़े मतलब बड़े स्तर पर जकड़े हुए व्यक्ति यानी कि बड़े स्तर पर धोखाधड़ी करने वाले व्यक्ति से दस वर्ष का कारावास, इसके लिए दस वर्ष करवा या अथवा एक करोड़ रुपए का जुर्माना का प्राविधान किया गया है। जुर्माना नहीं देने पर देखिए हमने बताया और अथवा का क्या मतलब है, इसके साथ ही जुर्माना भी हो सकता है अथवा केवल जुर्माना हो सकता है अथवा केवल कारावास हो सकता है। तीन विकल्प बनते हैं, या तो केवल कारावास हो, या तो केवल जुर्माना हो, या तो दोनों हो जाए, तो तीन कंडीशन बनते हैं। तो इसलिए अगर दोनों हो जाता है, जुर्माना और कारावास दोनों होता है, उसके बाद जुर्माना नहीं देता है तो अतिरिक्त कारावास, इसके अलावा भी और भी कारावास देने का प्रावधान किया गया है कि जिस हिसाब से उसको जुर्माना अगर नहीं देता है तो और भी अधिक उसको कारावास की प्रकृति बढ़ाई जा सकती है। अपराध की प्रकृति जो है ये संज्ञेय प्रकार का होगा, संज्ञेय अपराध होगा।
संज्ञेय का मतलब कि संज्ञेय अपराध वो होते हैं जिसमें पुलिस को बिना वारंट के गिरफ्तार करने का अधिकार होता है, बिना वारंट के गिरफ्तार करने, बिना वारंट के तलाशी करने इत्यादि का गिरफ्तार होता है। आपने फिल्मों में खूब देखा होगा कि पुलिस अरेस्ट करने जाती है तो बोलते हैं कि चलो वारंट लाए हो, हमारे पास वारंट है कि नहीं है, तो किस किस आधार पे गिरफ्तार कर रहे हो। गैर जमानती होगी। गैर जमानती और जमानती का सीधा सा मतलब इतना समझ लें, हालांकि मतलब तो बहुत बड़ा होता है, लेकिन आसान भाषा में आप समझ लें कि गैर जमानती वो होता है जिसमें व्यक्ति को जमानत का अधिकार है, यानी कि अपराधी को जमानत का अधिकार है, और गैर जमानती वो होता है जिसमें अपराधी को जमानत का अधिकार नहीं है। हालांकि इसका मतलब यह नहीं कि उसकी जमानत नहीं मिलेगा, मिलेगा, लेकिन जमानती अपराध में जमानत का अधिकार होता है, अधिकार पूर्वक उसे मिलेगा, लेकिन गैर जमानती अपराध में जमानत का अधिकार नहीं होता है। तो ये जमानत का अधिकार इसमें नहीं होगा। हालांकि मिल सकता है, जमानत न्यायपालिका दे सकती है, कोर्ट दे सकता है, लेकिन फिर भी ये गैर जमानती होता है, मतलब अपराधी को जमानत का अधिकार इसमें नहीं होता है। गैर समझौता योग्य, समझौता योग्य होता है, गैर समझौता योग्य होता है, यानी दो लोगों ने जब मिलकर झगड़ा कर लिया, अब वो चले गए पुलिस के, एक लोग पुलिस के साथ गया, अब दोनों लोग क्या करें, समझौता कर लिया, अरे भैया अब कोर्ट कचहरी क्यों जाना है, कोर्ट कचहरी जाएंगे आप जानते हो कि घूमते रह जाएंगे कई वर्षों तक, तो आपस में समझ लेते हैं। तो इस प्रकार के समझौता होते हैं, लेकिन वो इस प्रकार के समझौता समझौता योग्य केसेज में हो सकता है, लेकिन ये गैर समझौता योग्य केसेज है, जिसे नॉन कंपाउंडेबल बोलते हैं, नॉन कंपाउंडेबल केसेज बोलते हैं। तो ये नॉन कंपाउंडेबल है, यानी कि गैर समझौता योग्य है, इसमें समझौता नहीं किया जा सकता है। इसमें सजा से मुक्त किसे रखा गया है, तो कैंडिडेट को, अभ्यर्थी को, यानी कि जो अभ्यर्थी एग्जाम दे रहा है उसे सजा से मुक्त है, यानी कि उसमें लिप्त पाया गया अगर अभ्यर्थी, अगर सच में उस, उस एग्जाम के लिए अभ्यर्थी है, उसको छानबीन करने के बाद पता चलता है कि सच में वो अभ्यर्थी है, वो कैंडिडेट है उस एग्जाम के लिए, तो उसे सजा से मुक्त किया गया है। लेकिन ध्यान देंगे, सजा से मुक्त होने का ये मतलब नहीं है कि उसे सजा नहीं मिलेगी। सजा से मुक्त होने का मतलब कि इस कानून के तहत उसे सजा नहीं मिलेगी, बाकी आयोग उसको सजा देगा, आयोग अपने हिसाब से उसे सजा देगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर वो यूपीएससी का एग्जाम दे रहा है तो यूपीएससी जो है कि यूपीएससी का एग्जाम दे रहा है और इस और paper leak मामले में वो कैंडिडेट भी पकड़ा गया है, तो बाकी लोगों को तो सजा मिलेगी, लेकिन कैंडिडेट को जो सजा होगा इस कानून के तहत कैंडिडेट को कोई सजा नहीं मिलेगी। लेकिन कैंडिडेट को यूपीएससी आयोग जो है, आयोग अपने आधार पर सजा दे सकता है। हो सकता है उसके कैंडिडेचर को रद्द कर दे साल दो साल के लिए, या हो सकता है उसके कैंडिडेचर को हमेशा के लिए रद्द कर दे, या केवल उसी साल के लिए रद्द कर दे, या जो भी उसका आयोग का नियम रूल और रेगुलेशन हो, उस अपने रूल और रेगुलेशन के तहत आयोग उसे सजा देगा, बाकी इस कानून के तहत उसे सजा नहीं मिलेगी।
ये टारगेट किसको करता है? देखिए, क्योंकि केंद्र का कानून है, संसद का कानून है, तो इसलिए केंद्र सरकार की जितने भी नौकरियां हैं, जैसे यूपीएससी हो गया, बैंकिंग हो गया, रेलवेज हो गया, मेडिकल हो गया, इंजीनियरिंग हो गया, या इस प्रकार के कोई भी एंट्रेंस एग्जाम भी हो गए, यानी कि एंट्रेंस एग्जाम मतलब कि एडमिशन लेने के लिए जो एग्जाम होते हैं, तो इस प्रकार कोई एंट्रेंस एग्जाम हो गए अथवा परीक्षा के लिए एग्जाम हो, नौकरी के लिए एग्जाम हो गए, किसी प्रकार का केंद्र स्तर की परीक्षा के लिए इसको टारगेट करता है ये कानून। क्योंकि आप समझ लीजिएगा कि आप कैंडिडेट हैं तो आपका, आपको इस कानून के तहत सजा नहीं मिलेगी। आप कैंडिडेट हैं, आपको सजा नहीं मिलेगी। आप कह दीजिएगा कि हमको हराने के लिए आपको दोस्ती करनी पड़ेगी, हमको हराने के लिए आपको दोस्ती करनी पड़ेगी, दुश्मनी करके हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये Video अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव Video समय समय से आपको मिलते रहें। धन्यवाद।